अगर आप कॉलेज में हैं या काम करते हैं, एक चीज़ ऐसी है जैसे ही आप काम शुरू करेंगे आपके हाथ में थमा दी जाएगी हर महीने, एवरी सिंगल मंथ, और वो है आपकी salary slip. और ये salary slip एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो हमें तभी याद आता है जब एक दूसरी नौकरी में एचआर salary slip मांगता है, क्योंकि उसके बेसिस पे आपका नेक्स्ट ऑफर डिसाइड होता है। लेकिन salary slip को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको लगता है कि जो CTC है वही डिवाइडेड बाय 12 हमारी मंथली सैलरी होगी। बहुत लोगों को लगता है कि यार बोला तो इतना कुछ था, लेकिन जब हाथ में आया तो इतना कुछ कट के आया, कहाँ चला गया ये पैसा, कैसा चला गया, किस चीज़ के लिए बिल्स देने हैं, किस चीज़ के लिए बिल्स नहीं देने हैं, Basic Salary इतनी कम क्यों है, ज़्यादा होनी चाहिए, मैं किस tax स्लैब में हूँ, so on and so forth. आज के वीडियो में ये सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, अंडरस्टैंडिंग your salary slip. अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि उसी से आपको पता चलेगा कि कौन से तीन वीडियोस मैं हर हफ्ते पब्लिश करता हूं और कब। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपके ऑफर लेटर में, जब भी आपको ऑफर लेटर मिलता है आपकी नौकरी में, तो एक अमाउंट आता है जिसको कहते हैं CTC, कॉस्ट टू कंपनी। इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत लोग इस वहम में हैं कि CTC जो है, सपोज करिए अगर CTC आपकी 6 लाख रुपए है, तो आपको लगता है अरे वाह, महीने दर महीने मुझे 6 लाख डिवाइडेड बाय 12 मतलब पचास हजार रुपए मिलेंगे, और यही चीजें आप अपने माँ बाप को, अपने दोस्तों को, अपने खुद <laughs> अपने आप को बता दे देते हैं कि मेरी अब पचास हजार रुपए महीने की नौकरी लग चुकी है। नहीं, ये CTC इसलिए जरूरी है क्योंकि ये कंपनी का एक नंबर है, आपका नंबर इससे अलग होगा। कॉस्ट टू कंपनी, इसका फुल फॉर्म आपको बता देगा कि इसका मतलब क्या है। ये वो अमाउंट है जो कंपनी आपके ऊपर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हर साल खर्च करेगी। इसमें नेचुरली आपकी सैलरी तो जुड़ी हुई है जो आपको हर महीने मिलेगी, लेकिन इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें भी जुड़ी होती हैं जो शायद आपको डायरेक्टली ना मिले या शायद आपको काफी टाइम बाद मिले। Provident Fund आपके CTC का एक पार्ट होता है जो सरकार मैंडेट करती है। इसके बारे में मैं बताऊंगा कि ये कैसे कैलकुलेट होता है और क्यों जरूरी है। Gratuity इस CTC में इंक्लूड होती है। अगर आपको कोई इंश्योरेंस मिलता है, चाहे वो हेल्थ इंश्योरेंस हो या लाइफ इंश्योरेंस हो, वो CTC में इंक्लूड होता है। काफ़ी कंपनियां बहुत अग्रेसिव होती हैं CTC इन्फ्लेट करने के लिए या ये दिखाने के लिए कि हम इतना ज़्यादा CTC दे रहे हैं, ट्रेनिंग कॉस्ट भी ऐड कर देते हैं। तो जो आप पहले महीने या छः महीने या शायद साल में जो भी ट्रेनिंग लेंगे उसका जो कॉस्ट है वो भी ऐड हो जाता है। अगर आपको कंपनी अकोमोडेशन मिल रही है या आपको कंपनी कोई फ्रीबीज, मील्स वगैरह दे रही हैं, तो बहुत सारी ऐसी कंपनियां होती हैं जो मेरे हिसाब से गलत करती हैं, लेकिन करती हैं, एंड ये जानना और इसके बारे में अवेयर होना ज़रूरी है। वो सारी चीज़ें वो CTC में जोड़ देती हैं। तो CTC आपको जो मिलेगा वो नहीं है, CTC कंपनी जो आपके ऊपर खर्चा करेगी वो नंबर है। This is an important starting point, क्योंकि बहुत लोग एज I said सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि CTC divided by 12 is the amount that I will get as my monthly salary. Of course tax के बारे में उन्हें पता होता है, लेकिन बहुत सारी चीज़ों के बारे में नहीं। दूसरी चीज़, इस CTC में से जो आपकी एक्चुअल सैलरी है जो आपको मिलेगी after tax, after all possible deductions, उसको कहते हैं Gross Salary. ये वो अमाउंट है जो शायद ऑफर लेटर में कभी स्टेट भी नहीं होगा, लेकिन अगर होगा तो अब आपको पता होगा कि इसका मतलब क्या है। Gross salary is the amount that you get which the company does not have to indirectly spend on you. This amount is possibly closest to the actual amount you will get once you start working in the company. अब इस Gross Salary के बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं जो पहले महीने बाद आपको जब अपनी salary slip मिलती है, या शायद अगर आप काम कर रहे हैं और आपने अपनी salary slip गौर से कभी देखी हो, बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, बहुत सारे रोज होते हैं, काफ़ी डरावने होते हैं। साल के एंड में ही जब मार्च में फाइनेंस टीम या एचआर टीम बोलती है कि अपने डॉक्यूमेंट्स प्लीज़ सबमिट करिए tax के लिए, तभी आपको पता चलता है कि ये कितने ज़रूरी हैं, कितने मुश्किल हैं और कितना आपको इनके बारे में ध्यान देना चाहिए था पूरे साल में। सबसे पहली चीज़ है basic salary. This is, as the name states, your basic salary. अगर ये नंबर कम है तो प्लीज निराश मत होइए। This has nothing to do with your capability, your caliber, your promotion, your level, nothing whatsoever. This is almost like an arbitrary number. ये एक ऐसा नंबर है जो कंपनी किसी अपने साइंस, अपने फॉर्मूला के बेसिस पे डिसाइड करती है। ये नंबर अगर ज़्यादा है या कम है, आपके दोस्त से ज़्यादा है या कम है, आपके एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा है या कम है, जेन्युइनली उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। What matters is the gross salary that you are getting. Basic salary, in fact my personal opinion, अगर कम हो तो अच्छा है। क्यों? क्योंकि सरकार और इनकम tax के नियमों के अनुसार आपकी 100% Basic Salary टैक्सेबल है। आपकी जो भी Basic Salary होगी उस पे, उसके पूरे अमाउंट पे tax लगेगा। आप उसमें कोई भी डिडक्शन क्लेम नहीं कर सकते, आप उसमें कहीं भी tax नहीं बचा सकते। वो बेसिक अमाउंट 100% टैक्सेबल है। That is the first thing. फिर उसके बाद आता है, and, and basic salary usually On an average 30 to 35% of your gross salary होती है। तो अगर आपकी सैलरी, Gross Salary सौ रुपये है तो 30 से 35 रुपए आपकी Basic Salary होगी। That's the ballpark math. Again ज्यादा परवाह मत करिए Basic Salary के बारे में, the gross salary is what more important. लेकिन of course you need a benchmark. ऐसा नहीं हो सकता कि Basic Salary सिर्फ 5% है, और ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए कि आपकी Basic Salary 70 या 80% ऑफ योर Gross Salary है। क्यों? क्योंकि again as I said, 100% of the basic salary is taxable, which means जितनी आपकी Basic Salary ज़्यादा होगी उतना ही आपको tax सेव करने के ऑप्शंस कम मिलेंगे। The next thing after that is HRA, house rent allowance. अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हैं तो सरकार ये बोलती है कि आप जो रेंट पे कर रहे हैं अपने घर में रहने के लिए, वो आप क्लेम कर सकते हैं एज सैलरी और एज एन इनकम, एंड उस पर आप tax बेनिफिट्स कमा सकते हैं। There are three ways of calculating the H R A. H R A आपका हो सकता है 10% of your basic, which means अगर आपका बेसिक फ़र्ज करिए पचास रुपये है तो HRA आपका हो सकता है पाँच रुपये, which is 10% of basic, और 50% ऑफ योर बेसिक अगर आप एक मेट्रो सिटी में रहते हैं, और 40% ऑफ योर बेसिक अगर आप एक नॉन मेट्रो सिटी में रहते हैं। विच मीन्स अगर आपका पचास रुपये Basic Salary है तो आपका HRA पच्चीस रुपये हो सकता है if you are in a metro, या बीस रुपये if you are in non metro, and the actual HRA amount जो आपकी salary slip में लिखा होगा या आपके ऑफर लेटर में लिखा होगा। The least of these three, 10% of your basic, 50% of your basic if in metro, 40% if non-metro, or the actual HRA amount. The least of these three is your HRA. That is what you will classify as your income in your salary slip. तो जब आप HRA देखेंगे तो that is the amount, and इसको कैलकुलेट करने के ये तीन थे, ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाता है, बट इट इज इंपॉर्टेंट. इसको क्लेम करने के लिए, as you would have figured, अगर आप नए हैं तो यू विल फिगर, आपको साल के एंड में before March, which is the end of the financial year, आपकी rent receipts signed by your landlord submit करनी होती है। So wherever you staying, monthly rent receipts of your house rent signed by your landlord to that amount, that then determines कि आपका एक वैलिड प्रूफ है of you staying in a rented place, and that is where your HRA comes in. साल की शुरुआत में जब भी आप ज्वाइन करते हैं या जब फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है, आपको अपना HRA डिक्लेयर करना होता है, which means this is the amount that I will spend on my rent every month, and साल के एंड में आपको उसका प्रूफ सबमिट करके उसको वैलिडेट करना होता है। Then there is conveyance and medical allowance. पहला एक टाइम होता था जहां ये हमें क्लेम करना होता था, लेकिन अब ये बिना क्लेम किए हुए भी मिल जाता है। For instance, medical allowance in India is twelve fifty rupees per month और fifteen thousand, fifteen thousand, fifteen thousand rupees per year. This is towards your medical bills या जो भी चीज़ें हैं जो आपका मेडिकल खर्चा है, नेचुरली बहुत कम है, but this is just a allowance that comes in and the government says this is the bare minimum that everyone should get, which of course you can also claim. और फिर एक कैटेगरी होती है Special Allowance. Special Allowance एक बहुत सी एम्बिगुअस सी कैटेगरी है, बहुत लोगों को लगता है पता नहीं क्या है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर जुड़ जाती हैं, but I try and break it down. हर एक कंपनी का Special Allowance की तरफ जो नज़रिया है वो अलग होता है। There are some companies which take a very aggressive approach, there are some companies which take a very conservative approach. The idea is कि अगर साल के एंड में मैंने एम्प्लॉय को इन इन categories पे, I will come to the categories, in in categories पे एक Special Allowance दिया है, and if the employee is able to show proof of that expenditure in the form of bills, तो ये टैक्सेबल इनकम से डिडक्ट हो जाता है। इसका मतलब ये कि साल के एंड में जब मुझे tax कैलकुलेट करना होगा for this employee, I will take into account कि ये सारा खर्चा इन्होंने एक्चुअली किया है और इसकी वजह से इनको इस चीज़ पे tax देने की ज़रूरत नहीं है। What are the various categories? It spreads across multiple, multiple functions. आपको अटायर अलाउंस मिल सकता है, आपको फूड अलाउंस मिल सकता है, आपको चिल्ड्रंस स्कूल फीस अलाउंस मिल सकता है, आपको इंटरनेट अलाउंस मिल सकता है, फ़ोन अलाउंस मिल सकता है, बुक्स, मैगजीन्स एंड पीरियोडिकल्स का एक अलाउंस मिल सकता है, आपको पेट्रोल के कन्वेयंस के बिल्स का एक अलाउंस मिल सकता है, so on and so forth. ये सारी चीज़ें क्लियरली स्पेसिफाइड होती हैं, स्पेशली जब आप एक इन्वेस्टमेंट डिक्लेरेशन कर रहे होते हैं तो इन सब का आपको एक मोटा-मोटा अमाउंट बोलना होता है कि मैं हर महीने खर्च करूंगा या करूंगी, and that is the basis for the finance team to calculate your tax amount जो हर महीने कट के आता है। If at the end of the year आप जो बिल्स सबमिट करते हैं वो जो आपने डिक्लेयर किया उससे कम होंगे, तो नेचुरली आपका tax बढ़ जाएगा। Let me show this with a very simple example. Suppose करिए कि आप 20% के tax ब्रैकेट में हैं, इसका मतलब ये कि आपको 20% इनकम tax देना है, एंड that means कि फाइनेंस टीम बोलती है इनका 20 रुपए which is 20% of 100 कटना चाहिए, तो हर महीने वो करीबन दो रुपए आपकी सैलरी से काटते हैं। तो सौ रुपए आपकी टोटल सैलरी थी divided by twelve which means करीब आठ रुपए, उसमें से करीब दो रुपए आपके हर महीने कटेंगे और आपका इन हैंड छह रुपए आएगा। बट if it happens कि at the end of the year आपने ये बोला था कि Special Allowance का जो टोटल वॉल्यूम है, let's say it's forty rupees, चालीस रुपए आपको Special Allowance मिलते हैं सौ रुपए में, लेकिन आपने चालीस रुपए नहीं खर्च करे, सिर्फ तीस ही रुपए खर्च करे, तो जो दस रुपए बच गए हैं उन पे भी आपको tax देना पड़ेगा इक्विवेलेंट टू that twenty percent. तो suddenly at the end of the financial year आपका tax जो सिर्फ बीस रुपए था वो बीस रुपए नहीं रहेगा, बीस रुपए प्लस उस दस रुपए जो आपने खर्चा नहीं किया उस पे ट्वेंटी परसेंट मतलब दो रुपए और बाईस रुपए हो जाएगा। तो सडनली जब आपको फेब या मार्च में सैलरी मिलेगी तो वो आपकी इन हैंड से बहुत कम होगी। Why? Because you have not submitted documents और proof for this actual expenditure to happen. This is why बहुत सारे लोग टुवर्ड्स द फाइनेंशियल ईयर बहुत ज़्यादा निराश हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें तो इतना पैसा मिलना चाहिए था, लेकिन ऑफ कोर्स नहीं मिलता। And that is purely because जो सारी उन्होंने डिक्लेरेशंस करी होती हैं those are not valid. At the other hand बहुत सारे ऐसे लेजी लोग हैं जो मुझे मिले हैं जो कि कुछ भी डिक्लेयर नहीं करते। उन्हें पता होता है यार मुझे नहीं पता कि मैं कहाँ खर्चा करूंगी, मुझे नहीं पता कि मेरा कितना फ़ोन में जाएगा, कितना किताबों में जाएगा, कितना कपड़ों में जाएगा, and so on and so forth, तो मुझे नहीं करना, मेरा tax आपको जितना काटना है काट लो। And finance team then goes on this rampage, बोलते हैं यार ये तो पूरी इनकम टैक्सेबल हो गई, बेसिक भी टैक्सेबल है, फिर HRA भी है, फिर Special Allowance भी है, इन्होंने कुछ डिक्लेयर नहीं किया है, इन्होंने बोला है कि मैं कोई tax बेनिफिट भी नहीं लूंगी, तो इनका बे बे इंतहा tax कटेगा। और वो कटता है, हर महीने आपको बहुत कम इन हैंड मिलता है। लेकिन आप सडनली जागते हैं या शायद आपके दोस्त आपको प्रोवोक करते हैं, बोलते हैं यार इतना, इतना tax क्यों दे रही हो तुम, मतलब this is genuinely wasting money. तो suddenly you get up and आप सारे बिल्स इकट्ठा करना शुरू करते हैं, पेट्रोल के और बुक्स के और फोन के और यहाँ के और वहाँ के, and you submit it to the finance team, and finance team मतलब आहा, जो मुझे लगता था इनका tax कटेगा, फर्ज करिए पच्चीस रुपए, अब वो पच्चीस रुपए नहीं है, सिर्फ बीस ही रुपए कटेंगे। तो जो पांच रुपए मैं इनके काटते आ रहा था because I thought कि इनके पच्चीस रुपए tax जाएंगे, अब वो सडनली मैं उनको एक ही बार में फेब या मार्च या मार्च में दे दूंगा। And that is when if you haven't made any tax declarations आपको सडनली बहुत सारा पैसा मिलता है। ये सडनली इनकम tax का एक वीडियो बन गया है, बट <laughs> salary slip में ये सारी चीजें जुड़ी होती हैं। Then there is things that are not cash components, but as I said, they add up to the CTC. Provident Fund, सरकार ये बोलती है कि जो भी आपका Basic Salary है उसका ट्वेल्व परसेंट आपका कंट्रीब्यूशन होगा टुवर्ड्स योर Provident Fund और कंपनी उसी कंट्रीब्यूशन को मैच करेगी, which means कि अगर आपका Basic Salary सौ रुपए है तो बारह रुपए हर महीने आपके Provident Fund में जाएंगे एंड कंपनी अपनी तरफ से बारह रुपए आपके नाम में Provident Fund में डालेगी। ये Provident Fund आप कभी भी कंपनी छोड़ने के बाद तीन महीने के अंदर विड्रॉ भी कर सकते हैं। माय जेन्युइन सजेशन, मत करिए unless you really need the money, क्योंकि Provident Fund का रिटर्न फिक्स्ड डिपॉजिट के रिटर्न से बहुत अच्छा होता है, टैक्सेबल होता है लेकिन अच्छा होता है। It's around eight nine percent, at times even ten percent, तो बहुत अच्छे से चलता रहता है। और क्योंकि हमारे बैंक में आने से पहले ही ये कट जाता है ना, तो एक बहुत ही अच्छी सेफ्टी नेट बनती है इससे, because we don't even realise that this is our money that we are investing every month. फिर gratuity. Gratuity is an amount which is almost pegged to loyalty या रिटेंशन। इसका मतलब यह है कि अगर आप इस कंपनी में पांच साल से ज्यादा रहे तो you are eligible to gratuity. Gratuity का फॉर्मूला नहीं बताऊंगा, थोड़ा सा वो कॉम्प्लिकेट हो जाएगा, but the larger thing is हर महीने हर साल कंपनी आपके नाम पे एक अमाउंट gratuity की तरफ डालती है। This is not an amount that you can get if you leave the company within five years. ये सिर्फ पांच साल के बाद ही आपको मिलता है and that is also then part of your CTC. Then insurance. आपकी कंपनी आपको हेल्थ इंश्योरेंस दे सकती है, लाइफ इंश्योरेंस दे सकती है। Corporate rates for insurance are really attractive, तो बहुत सारी कंपनीज ये बोलती हैं कि मैं अपने एम्प्लॉयज़ के लिए बल्क में हेल्थ इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस खरीदूंगा because that will then give me economies of scale. Please इसको यूज़ करिए क्योंकि Corporate health insurance स्पेशली बहुत बेनिफिशियल होता है। ये आपके लिए होगा, आपके डिपेंडेंट्स के लिए हो गया, आपके माँ बाप के लिए होगा, आप चूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे फॉर्मेट्स होते हैं, इसके बारे में भी वीडियो बनाऊंगा, बट इसेंशली ये जो है ये नॉन कैश कंपोनेंट्स होते हैं। एज I said, कुछ कंपनियां बहुत अग्रेसिव होती हैं, उसमें वो ट्रेनिंग भी डाल देती है, अकोमोडेशन भी डाल देती है, कुछ और पर्क्स एंड प्रिविलेज अगर वो आपको दे रहे हैं वो सब डाल देगी। At the end of it जो कंपनी ऑफर लेटर में CTC बोल रही है उसका सबसे पहले आपको ग्रोस अमाउंट या Gross Salary कैलकुलेट करना है, अगर वो कंपनी ने आपको करके नहीं दिया है। That gross salary is your operating number. इससे सब कुछ शुरू होगा क्योंकि बाकी सब आप ना देख पाएंगे, एक्सपीरियंस करेंगे, अवेल करेंगे, but it will not add to your in hand every month. And फिर Gross Salary से ब्रेक डाउन करके basic, HRA, special allowance, all of these things, medical, so on and so forth, And that is how you get to a in hand calculation. अगर आप अपना इन हैंड बढ़ाना चाहते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ tax को सीरियसली लीजिए। सारे बेनिफिट्स जो आपके पास हैं उनको यूज़ करिए। सारे एक्सपेंडिचर्स जो कंपनी आपको करने के लिए देती है जो कि tax फ्री है उनको प्लीज़ यूज़ करिए। फर्जी बिल मत बनाइए, कभी भी कुछ ऐसा मत करिए जिससे आपकी रेपुटेशन हर्ट होगी। You are young in the game, आप एक बहुत लंबे टाइम के लिए एक सीजन प्रोफेशनल बनने वाले हैं। Understanding your salary slip is important, respecting the laws of the country is important, and being a prudent financial individual who understands tax and money is also important. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करिए। अगर कोई भी और सवाल हो salary slip के बारे में उसको समझने के लिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं पक्का उनका जवाब दूंगा। This is Ankur Warikoo signing off. Goodbye.
अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि अगर कोई भी नया वीडियो आए आपको उसके बारे में पता चले।